जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है और आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी में दोस्तों हिंदी वर्णमाला को, ठीक है। हिंदी वर्णमाला आज हम पढ़ेंगे और कल हमने पढ़ा था हिंदी भाषा के बारे में और आज ये हिंदी वर्णमाला का पार्ट टू है, ठीक है। ये हिंदी का पार्ट टू है। कल हमने वर्णमाला पढ़ लिया था, आज कल हमने हिंदी भाषा पढ़ ली थी, आज हम वर्णमाला पढ़ेंगे, ठीक है। सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर दबाना है और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करना, जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा डेली की क्लास का, ठीक है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना विलंब के आज का ये वीडियो। आपको क्या करना है, nine zero nine eight six zero nine two nine one, ठीक है। इस नंबर पर आपको दोस्तों व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप ग्रुप में आपको जुड़ जाना है, ठीक है। इसको अब दोस्तों आपको बताना है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। आज का जो अपना पहला प्रश्न है, है ना, मनीष शर्मा जी, वेरी गुड। बताना है जल्दी, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है। दो सब चार विकल्प हैं आपके सामने। पहला है शब्द, दूसरा है व्यंजन, तीसरा स्वर और चौथा है वर्ण। तो इनमें से सबसे छोटी इकाई बताना है दोस्तों। और आपको और एक पूछा जाता है दोस्तों कि अर्थ की दृष्टि से, एक पूछा जाता है भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, एक पूछा जाता है अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। तो देखो अगर प्रश्न इस प्रकार से आए कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है तो आप लगा देना क्या, वर्ण, ठीक है। अगर यहां पर अर्थ के अर्थ लग जाए कि अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, अर्थ की दृष्टि से, तो अर्थ की दृष्टि से अगर आए तो लगा देना शब्द, ठीक है। यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण, अर्थ की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है शब्द, ठीक है। ये दोनों प्रश्न आपके क्लियर हो जाते हैं। फिर आपको बताना वर्णमाला कहते हैं, तो वर्णमाला आप पढ़ते आ रहे हैं दोस्तों। वर्णमाला किसे कहते हैं? शब्द के समूह को कहते हैं, वर्णों के संकलन को कहते हैं, शब्द गणना को कहते हैं, या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहते हैं। अब ये चार विकल्प हैं, चार में से हमें चयन करना है वर्णमाला किसे कहते हैं, यानी कि प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर हमें बताना है, है ना। और दो में आपने चयन किया है कि सर जो वर्णमाला कहते हैं वो ना शब्द के समूह को कहते हैं, ना वर्णों के संकलन को कहते हैं, ना शब्द गणना को कहते हैं। अगर वर्णमाला कहते हैं तो वो कहते हैं वर्णों के व्यवस्थित समूह को, यानी कि आपका जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्णा वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहा जाता है वर्णमाला, यानी डी नंबर बिल्कुल सही है। निम्न में से कंठ ध्वनियां कौन सी हैं दोस्तों? कंठ ध्वनि बताना है आपको। का, खा, या, रा, है ना, चा, जा या फिर टा, ड़ा। तो कंठ ध्वनि यानी कि जो कंठ से उच्चरित होती हैं, कंठ से जिनका उच्चारण उच्चारण होता है वो ध्वनियां कौन सी होती हैं। अपने आपने वर्ग के पांच जो है अक्षर पढ़े होंगे, है ना, वर्ग के जो पांच पांच अक्षर होते हैं यानी कि ट्वेंटी फाइव होते हैं, है ना। तो ये आपको आपने पढ़े होंगे दोस्तों। और जो कंठ ध्वनियां होती हैं वो होती हैं कावर्ग, है ना। कावर्ग यानी कि जो एक नंबर है वो बिल्कुल सही है, ठीक है, एक नंबर आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन बिल्कुल सभी लोग सही बता रहे हैं। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से है। मूर्धन्य व्यंजन बताना है साथियों, गा, घा, जा, झा, डा, ढा या फिर पा, फा। अब मूर्धन्य व्यंजन, कंठ व्यंजन, तालव्य व्यंजन, ये सभी व्यंजन आपने पढ़े हैं, ठीक है। तो रुचि श्रीवास्तव और उषा जी, क्या हो जाएगा आपका प्रश्न क्रमांक चार का? बिट्टू राजपूत, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से होते हैं। आपने देखा होगा कि कंठ, तालु, फिर उसके बाद आता है मूर्धा, ठीक है। अब मूर्धा की बात आती है तो मूर्धा जो होते हैं दोस्तों वो होते हैं डा, ढा, है ना, ये मूर्धा से उच्चारित होते हैं। और सी नंबर बिल्कुल सही बताया है, ठीक है, सी नंबर आपका बिल्कुल सही है। अगला आपको बताना है अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं। अल्प प्राण और महाप्राण आपने पढ़े हैं दोस्तों, मैंने कई बार आपको पढ़ाया है कि सर अल्प प्राण जो होते हैं वो होते हैं वर्ग के कौन कौन से अक्षर होते हैं, एक, तीन और पांच। ये जो अक्षर होते हैं एक, तीन, पांच, ये अल्प प्राण होते हैं। दो और चार जो होते हैं ये महाप्राण होते हैं, ठीक है। तो अब यहां पर अल्प प्राण कौन से आए हैं दोस्तों वर्ग के, एक, तीन, पांच। तो का भी एक है और गा भी तीन है, तो का और गा यानी कि जो बी नंबर है, बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, नरेंद्र अहिरवाल, ठीक है, बी नंबर। नेक्स्ट आपको बताना है नासिक के व्यंजन कौन सा है। नासिक के व्यंजन बताना है दोस्तों, यहां पर चार, एक नंबर है सा, या, गा या फिर जा। तो नासिक के व्यंजन आपने पढ़े होंगे और नासिक के व्यंजन का हमें चयन करना है। और आपका प्रश्न क्रमांक छह का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है इया, ठीक है। इया जो है दोस्तों ये नासिक के व्यंजन माना जाता है, ठीक है। बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बी नंबर बिल्कुल सही बताया है। अगला है ए आई वर्ण क्या कहलाते हैं। ए आई वर्ण बताना है तनुजा मीना जी, सात का उत्तर ए आई वर्ण ये क्या कहलाते हैं। तो आपका फतेह सिंह जी क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न क्रमांक सात में, ए आई वर्ण नासिक कहलाते हैं, मूर्धन्य कहलाते हैं, ओष्ठ कहलाते हैं या फिर कंठ तालब। यानी कि उच्चारण की दृष्टि से हमें ए आई वर्ण बताना है कि ये किस प्रकार के हैं। तो ए, ए और आई होते हैं क्या, कंठ तालब। कंठ तालब बिल्कुल सही है मोहन सिंह जी, डी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। कंठ तालब आपका ए आई वर्ण जो होते हैं वो कंठ तालब होते, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में अयोग बाह्य वर्ण कौन से हैं? अयोग बाह्य वर्ण बताना है। आपने पढ़े होंगे कि सर जो अयोग बाह्य वर्ण होते हैं वो कौन कौन से होते हैं हिंदी वर्णमाला में? अम और आहा, ठीक है। वैसे हम कितने मानते हैं? बोले सर स्वर जो होते हैं वो कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। अम आहा को और मिला देते हैं तो स्वर तेरह हो जाते हैं, ठीक है। और इन अम आहा को जो कहा जाता है वो कहा जाता है अयोगबाह्य, यानी कि जो डी नंबर है आपका बिल्कुल सही हो जाता है, डी नंबर सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है? द्वित्व व्यंजन बताना है और ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुनः इलाहाबाद, दिल्ली या फिर उत्साह है। तो द्वित्व व्यंजन चयन करना है और द्वित्व व्यंजन में क्या हो जाएगा? पुनः तो है नहीं, इलाहाबाद भी नहीं है, उत्साह भी नहीं है, तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा जो द्वित्व व्यंजन होता है दिल्ली, जैसे आ गया दी, आधा ला और ला, ये द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं दोस्तों, है ना। तो ये जो दिल्ली है सी नंबर वो आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है आपका सा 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 हा, ये कौन से व्यंजन कहलाते हैं? प्रकंपी व्यंजन इसे कहा जाता है, स्पर्शी कहा जाता है, संघर्षी कहा जाता है या फिर स्पर्श संघर्षी कहा जाता है। आपने देखा होगा कि जो सा सा हैं ये ना तो बोले सर प्रकंपी हैं, ना स्पर्शी हैं, ना स्पर्श संघर्षी हैं, ये कहलाते ऊष्म संघर्षी, है ना। यानी कि जो सी नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपको बताना है कौन सा घोष वर्ण है। घोष वर्ण का चयन करना है, खा, चा, मा या फिर था, यानी कि प्रश्न क्रमांक 11 में घोष और अघोष आपने पढ़े होंगे दोस्तों, है ना। घोष जो वर्ण होते हैं वो वर्ण होते हैं कौन से? तीन, चार और पांच, ये होते हैं घोष वर्ण, ठीक है। और अघोष जो होते हैं वो एक दो होते हैं, एक दो, ये अघोष होते हैं। और सघोष या फिर घोष जो होते हैं वो तीन चार पांच होते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपसे घोष पूछा गया तो देखो खा तो क्या है एक दो, ये अघोष हो जाएगा। चा क्या है अघोष हो जाएगा, ठीक है। था, ता था, ये भी अघोष हो जाएगा, है ना। तो आपका उत्तर क्या होगा, क्या निकल के आया? बोले सर माँ जो है, माँ जो है सी नंबर वो आपका क्या हो जाएगा, सघोष होगा या फिर घोष वर्ण होगा। घोष यानी कि जो सी नंबर है आपका सी नंबर। खा तो अघोष होगा, एक और दो वर्ग के एक और द्वितीय अक्षर होते हैं अघोष और तीन चार पांच होते हैं सघोष। तो आपसे घोष पूछा है तो जो माँ है ये पंचम वर्ण है और ये क्या हो जाएगा, सघोष हो जाएगा, ठीक है। अगला है का, गा, जा, फा, ये ध्वनियां किसकी हैं दोस्तों? संस्कृत की, अरबी फारसी की, अंग्रेजी की या फिर दक्षिणी भाषाओं की। तो प्रश्न क्रमांक 11 में हमें चयन करना है। इससे पहले अपना पार्ट हुआ था भाषा से संबंधी, आज वर्णमाला से संबंधी। इसी प्रकार टॉपिक वाइज हम आगे बढ़ रहे हैं हिंदी में, है ना। का, गा, जा और फा ध्वनियां ये किसकी होती हैं? तो ये ना संस्कृत की हैं, ना अंग्रेजी की, ना दक्षिण भाषाओं की। तो ये किसकी हैं? अरबी फारसी की हैं। अरबी फारसी यानी बी नंबर बिल्कुल सही बताया आपने सुमन वर्मा जी, बी नंबर बिल्कुल सही है। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है दोस्तों? मूलतः वर्णों की संख्या 50 होती है, इक्यावन होती है, बावन होती है या फिर तिरपन होती है। यानी कि आपका तेरह का अंतर उत्तर बताना है कि सर हिंदी में मूलतः वर्णों की जो संख्या मानी जाती है वो मानी जाती है बावन, है ना। बावन सभी को पता है, सी नंबर आपका बिल्कुल सही है। फिर अगला है ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? ध्वनि, छा ध्वनि, छा ध्वनि मूल स्वर के अंतर्गत आती है, घोष वर्ण के अंतर्गत आती है, संयुक्त वर्ण या फिर तालव्य वर्ण के अंतर्गत आती है। तो छा ध्वनि बतानी हमें प्रश्न क्रमांक चौदह में ये किसके अंतर्गत आती है साथियों? और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो गया कि सर ये आती है संयुक्त वर्ण के अंतर्गत, है ना। जो छा है आपने पढ़े होंगे, छा, त्रा, ज्ञा और सिरा, ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं जिनकी संख्या होती है चार। तो यहां पर छा दिया है, छा यानी कि संयुक्त व्यंजन कहलाता है, ठीक है। सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। हिंदी शब्दकोश के छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, छा का जो क्रम आता है वो किस वर्ण के बाद आता है? का के बाद, छा के बाद, त्रा के बाद या फिर ज्ञा के बाद? तो किसके बाद आता है साथियों? और आपने बिल्कुल सही चयन किया है कि सर जो छा का क्रम आता है वो आता है का के बाद, है ना। का यानी कि जो आ नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर, ए नंबर, ठीक है, ए नंबर बिल्कुल सही है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं लाना बानो जी, ज्ञा वर्ण किस वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञा वर्ण बताना है तो किसके संयोग से बना है? ये ज्ञा जो है ये संयुक्त वर्ण माना जाता है, आपको पता होगा, लेकिन ये संयुक्त वर्ण तो है लेकिन ये किसके संयोग से बना है ये चीज भी बताना है। जा, इया, आधा जा, इया, जा, धा या फिर जा और या, तो किसके संयोग से ये बनता है उमंग कुमार जी प्रश्न क्रमांक 16 में। और बोले सर जो ज्ञा ज्ञानी वाला ज्ञा है ये बनता है आपका आधा जा और इया, आधा जा और इया, यानी आपका जो बी नंबर है, बी नंबर वो बिल्कुल सही है, ठीक है, बी नंबर सही हो जाएगा। फिर अगला है अघोष वर्ण कौन सा है दोस्तों? अघोष यानी कि प्रश्न क्रमांक सत्रह। अभी हमने देखा था कि वर्ग के जो एक और द्वितीय अक्षर होते हैं वो कहलाते अघोष, तीन और चार और पांच ये जो होते हैं ये कहलाते सघोष या फिर इन्हें घोष भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहां पर आपसे पूछा है अघोष वर्ण कौन से हैं, तो आ, जा, झा, हा या फिर सा। तो हमने देखा कि जो अघोष वर्ण बतानी है और अघोष वर्ण में आपका सही उत्तर होगा दोस्तों कि जो सा है, सा डी नंबर वो सही हो जाएगा, ठीक है। डी तनुजा जी जो सा है ये अघोष वर्ण के अंतर्गत आता है, ठीक है, अघोष वर्ण के अंतर्गत सा नंबर, ठीक है। तो डी आपका बिल्कुल सही होगा। और घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? घा, घा का मूर्धा, कंठ, तालु या फिर दंत, यानी कि प्रश्न क्रमांक 18 में हमें चयन करना, घा घड़ी वाला घा दिया है और इसका उच्चारण स्थान बताना है। तो का, खा, गा, घा। अब हम पढ़ते का, तो का वर्ग जितना भी है वो काय से उच्चारित होता है? कंठ से, है ना, कंठ से। तो ये घा का जो उच्चारण स्थान है वो काय से हो जाएगा? बोले सर ना तो मूर्धा है इसमें, ना तालु से होता है, ना दंत से होता है, किससे होता है फिर? कंठ से होता है, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर। फिर अगला क्वेश्चन बताना इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन बतानी है इनमें ड़ा है, ज्ञा है, डा है या फिर ड़ा है, यानी कि प्रश्न क्रमांक 19 में हमें चयन करना है संयुक्त व्यंजन कौन सा है। और संयुक्त व्यंजन दोस्तों आपने पढ़े हैं, कितने होते हैं आंसू जी? चार प्रकार के होते हैं ना। तो संयुक्त व्यंजन ना तो ढा है, ना डा है, ना ड़ा है, तो कौन सा है? ज्ञा। ज्ञा यानी कि आधा जा और इया बन के बनता है ज्ञा, तो ये जो है संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आता है, ठीक है। फिर कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? दंत कौन सा नहीं है? अब यहां पर नहीं है पूछा है, तो दंत कौन सा नहीं है? ता, ना, दा या फिर टा, यानी कि प्रश्न क्रमांक आपका 20 है। और कौन सा उच्चारण है जो वर्ण की, कौन सा वर्ण है उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं माना जाता, तो वो दंत आपका नहीं माना जाता दोस्तों, कौन सा? टा। टा दंत नहीं है। ता, था, दा, धा, ना, ये आपके दंत वर्ण के आते हैं। आपने पढ़ा है कि जो ता वर्ग होता है, ता वर्ग, ये दंत, इसका जो उच्चारण स्थान होता है वो दंत से होता है, है ना। तो ये ता, था, दा, दा, ना जो है एक ही वर्ण के हैं, ता वर्ग के हैं। तो जो टा है ये चा वर्ग का है, तो आपका डी नंबर बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। फिर है जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? अनुस्वर कहते हैं, अयोग बाह्य कहते हैं, अंतस्थ कहते हैं या फिर अकारांत कहते हैं दोस्तों। तो जिन शब्दों के अंत में आ आता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है भूपेंद्र रजक जी, ये 21 का हमें बताना है कि जिन शब्द के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहा जाता है। और आपका बिल्कुल सही आंसर आपने बताया है कि सर इन्हें कहा जाता है अकारांत। अकारांत यानी कि जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, अकारांत आपका सही आंसर होगा। छा वर्ण किसके योग से बनता है? जो छित्री वाला छा है ये वर्ण किसके योग से बनता है साथियों? का और सा के, यहां पर आधा का है, ठीक है, आधा का और सा के, का और चा के, का और छा के, का और सा के। तो ये जो छा वर्ण है, छा ये संयुक्त वर्ण है, ठीक है। अब ये किसके संयोग से बनता है ये हमें बताना है। तो किसके संयोग से बन जाता है छा वर्ण? और सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर देना और आपका सही होगा कि सर आधा का और सा मिलकर के हो जाते हैं छा, ठीक है। तो आपका जो ए नंबर है वो बिल्कुल सही है, ठीक है, ए नंबर। और अगला क्वेश्चन आ जाता है कि हिंदी वर्णमाला से स्वरों की कुल संख्या कितनी? हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? 10 है, 11, 12 या फिर 14। अब यहां पर उत्तर आपका आया है प्रश्न क्रमांक 23 में, तो आप क्या उत्तर लगाओगे? आप क्या पढ़ते हो? मूलतः कितने होते हैं हिंदी वर्णमाला में? 11 होते हैं सर बोले। अब इनमें अम और अहा और अयोग बाह मिला दिए जाएं तो इनकी संख्या हो जाती है 13, लेकिन यहां पर ऑप्शन में आपका क्या है 11, तो आपका उत्तर लगाना है 11, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या होती है कितनी? 11, और बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। निम्न में से कौन स्वर नहीं है? अब स्वर कौन से नहीं है दोस्तों? आ, उ, ए या फिर इया। स्वर तो आप पहचानते हैं, है ना, ऋतुराज जी पहचानते हैं स्वर। 24 में हमें बताना स्वर कौन से नहीं है। तो आपने बताया कि मोहन सिंह जी कि जो स्वर नहीं है वो नहीं है इया। इया यानी कि जो डी का आपका इया वाला है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, इसे स्वर नहीं माना जाता इया को, ठीक है। 24 का डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। और कौन टा वर्ग नहीं है? टा वर्ग कौन सा नहीं है दोस्तों? ठा, ढा, ड़ा या फिर घा, यानी कि 25 में टा वर्ग हमें बताना है कौन सा नहीं होता। तो हम बढ़ते हैं टा, ठा, डा, ढा, ड़ा, तो ये तीन तो अपन ने पढ़े हैं कि ये सर क्या है, ठा वर्ण के अंतर्गत आते हैं, लेकिन कौन सा नहीं आता? जो घा है, घा ये आपका टा वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है ना। ये तो अपन ने पढ़े हैं कि ये चा वर्ण के ये टा वर्ग अलग है, टा वर्ग अलग है, है ना। तो ये जो डी नंबर है वो आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? अब 26 का आंसर आसान है, 32, थर्टी फोर, थर्टी थ्री या फिर थर्टी सिक्स, यानी कि चार विकल्प हैं। वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या बतानी है और वर्णमाला व्यवस्थित वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहा जाता है सोनू सिंह जी, है ना। तो हिंदी वर्णमाला में जो व्यंजनों की संख्या है वो मानी जाती है तैतीस। कितनी मानी जाती है? तैतीस, है ना। स्वरों की संख्या ग्यारह मानी जाती है और दो और मिला दिए जाएं तो तेरह हो जाती है, अम आहा, ठीक है। लेकिन व्यंजनों की संख्या तैतीस मानी जाती है और कुल वर्णों की संख्या हो जाती है बावन, ठीक है। ये तो आपको क्लियर है। कौन सा पश्च स्वर है? पश्च बताना है दोस्तों आपको। आपने पढ़े होंगे अग्र स्वर, पश्च स्वर पढ़े हैं सभी लोगों ने। तो पश्च स्वर के अंतर्गत जो आता है वो कौन सा आता है? बड़ा आ, ई, जा या फिर ढा। तो कौन सा आता है सत्ताईस में पश्च स्वर के अंतर्गत? और आपका बिल्कुल सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों कि सर जो पश्च स्वर के अंतर्गत आता है वो आता है बड़ा आ। बड़ा आ यानी कि ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों ये जो सीरीज है ये पूरी सीरीज हिंदी वर्ण HINDI_VYAKARAN की आपकी आएगी, कोई भी वीडियो आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। तो बड़ा आ आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन अयोग बाह्य है? अब अयोग बाह्य यहां पर आपको बताना है। इसके पहले हमने हिंदी भाषा बोलियों को देखा था, है ना, हिंदी भाषा और बोलियों को पढ़ा था। दोस्तों आज हम वर्णमाला पढ़ रहे हैं और इसी से क्रमबद्ध आपका हिंदी व्याकरण चलेगा, तो कोई भी मिस नहीं करना वीडियो को। रोज रोज आठ बजे आपकी ये क्लास होगी जिसको हम टॉपिक वाइज पूरा हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे, ठीक है। और यहां पर अयोगबाह्य जो है वो होते हैं कौन? विसर्ग, है ना, विसर्ग यानी कि जो ए नंबर है वो बिल्कुल सही है प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी का, प्रशांत शुक्ला जी, ठीक है। अगला है आपका छा ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ये छा ध्वनि दंत है, ओष्ठ है, तालव्य है या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है दोस्तों कि चा, छा, है ना, जा, झा और इया, ये आपका चा वर्ण होता है, चा वर्ण, है ना। तो चा वर्ण कैसे बोला जाता है? का के बाद आता है चा, और चावर्ण जो होता है वो होता है आपका कैसे सुमित तिवारी जी? तालु से, तालु से उच्चरित होता है चावर्ण। तो चावर्ण के अंतर्गत आता है अपना छा। तो यहां पर तालु कहां दिया है? बोले सर सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये छावर्ण की उच्चारण स्थान है तालब, ठीक है, तालब आपका बिल्कुल सही है। फिर आपसे पूछा जाता है कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? संयुक्त व्यंजन नहीं है बताना है, छा, सा, त्रा या फिर ज्ञा, तो ये हमें बतानी है। और आपको पता है दोस्तों कि जो संयुक्त व्यंजन है वो कितने प्रकार के हैं? संयुक्त व्यंजन चार हैं। बोले सर कौन कौन से हैं? तो हमने पढ़ लिया छा, तिरा, ज्ञा और सिरा, ये चार प्रकार के संयुक्त व्यंजन हैं। और यहां पर छा दिया है, त्रा दिया है, ज्ञा भी दिया है, सा जो है ये आपका संयुक्त व्यंजन नहीं होता, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, बी नंबर, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तालव्य व्यंजन कौन सा है? तालव्य यानी कि थर्टी वन का चयन करना है, चा, छा, जा, झा, है ना, टा, ठा, डा, ढा, ता, था, दा, धा, पा, फा, बा, भा, यानी कि चार विकल्प हैं और तालव्य व्यंजन हमसे पूछा गया है, तो तालव्य में आपको चयन करना है। हमने देखा कि जो का वर्ण है वो कंठ से उच्चरित होता है, ठीक है। फिर का के बाद चा वर्ण आता है, तो चा वर्ण हमारा तालव्य से यानी कि तालु से उच्चरित होता है। तो यहां पर एक दिया है दोस्तों कौन सा, चा छा जा झा, यानी कि ये काय से हो जाएगा, तालु से उच्चरित होगा, यानी ए नंबर, एक नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, एक नंबर, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, या रा ला वा किस वर्ग के व्यंजन हैं। कभी कभी आपसे पूछा जाता है दोस्तों कि अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, तो आप बता देना चार होती है अंतस्थ व्यंजनों की संख्या, जिसके अंतर्गत कौन कौन से आते हैं। तो बोले सर या रा ला ओ जो हैं ये ना तो तालव्य हैं, ना ऊष्म है, ना ओष्ठ हैं, ये सीधे क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं आपके अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ यानी कि जो आपका बी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। B number, A sorry C number आपका सही हो जाएगा, अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, अंतस्थ आपका सही होगा। फिर अगला आपको बताना अनुनासिक का संबंध होता है तो किससे होता है। अनुनासिक यानी कि 33 का आंसर हमें चयन करना है दोस्तों। और अनुनासिक का जो संबंध होता है वो केवल नाक से होता है, केवल मुंह से होता है, केवल नाक, ए, नाक और मुंह दोनों से होता है, या इनमें से किसी से नहीं। तो अनुनासिक का संबंध किससे होता है, एक प्रश्न कई बार पूछा भी गया है, तो आपको बताना है और आपने चयन भी किया है कि सर जो अनुनासिक का संबंध होता है के के द्विवेदी जी, वो नाक और मुंह दोनों से होता है, केवल नाक से नहीं होता है ना, कैसे होता है, नाक और मुंह दोनों से। और सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है आंसू जी, अनुनासिक का संबंध नाक और मुंह दोनों से होता है, ठीक है। फिर अगला है अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं, वर्ग के प्रथम अक्षर होते हैं, वर्ग के तृतीय अक्षर होते हैं, वर्ग के चतुर्थ अक्षर या वर्ग के पंचम अक्षर। तो अनुनासिक व्यंजन के बारे में हमें बताना है और ये कौन से कहलाते हैं। हमने पढ़ा है दोस्तों कि जो अनुनासिक व्यंजन होते हैं ये जो होते हैं वर्ग के कौन से अक्षर हो जाते हैं, वो होते हैं पंचम अक्षर। यस रत्ती जी, आकाश सिंह जी, पंचम अक्षर। पंचम अक्षर जो होते हैं, जैसे पढ़ते ना हम, ये पहले इंग्या आता है यम, है ना, और ये रा आता है, ना माँ आता है, ये पंचम अक्षर जो आते हैं पंचम अक्षर वो आपके अनुनासिक व्यंजन कहलाते हैं। ये भी आपको याद रख लेना, डी नंबर आपका सही हो जाएगा। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है, तो ये फिर से आपसे पूछ लिया गया, तो आपने बता दिया कि सर हिंदी वर्णमाला की बात हो रही है तो स्वरों की संख्या कितनी मानी जाती है, मूलतः ग्यारह मानी जाती है। दो स्वर और, और आपके मिल जाते हैं अम और आहा, तो आपकी हो जाती है तेरह, ठीक है। तो इस प्रकार से यहां पर ऑप्शन ग्यारह है तो आप ग्यारह लगा देना। कंठोष्ठ ध्वनि का उदाहरण कौन सा है, यानी कि प्रश्न क्रमांक 36 में कंठ और ओष्ठ से जिनका उच्चारण होता है, है ना, वो कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं? अदिति गुप्ता जी, कविता शर्मा। प्रश्न क्रमांक 36 में कंठोष्ठ ध्वनि कौन सी है? और, ए, का या फिर तालब। तो देखो तालब तो है नहीं, का तो कंठ, कंठ से बस बोला जाता है, है ना, ए तो है नहीं, तो जो और है और ये कंठोष्ठ ध्वनि है, यानी कि आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर ए। ए क्या होता है? कंठोष्ठ ध्वनि होती है, कौन सी? और। और आपका बिल्कुल सही हो जाता रोहित कुमार जी, ठीक है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका, भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम क्या होता है, है ना। भाषा निर्माण, भाषा का निर्माण कैसा होता है, किन किन इकाइयों के क्रम से होता है, ये हमें बताना। अनिल यादव जी, शब्द, ध्वनि, वाक, पद, शब्द, वाक, ध्वनि, पद, बद, वाक, ध्वनि, शब्द, या फिर ध्वनि, शब्द, पद, वाक। अब इनमें से आराम से चयन करना है। सबसे पहले क्या आती है? बोले सर सबसे पहले तो आती है ध्वनि। अब ध्वनि से क्या बनती है? शब्द बनते हैं ध्वनि के व्यवस्थित से, है ना। अब शब्द से क्या बनता है? शब्द से पद बन जाता है, और पद से जो बनता है वो बनता है वाक्य, ठीक है। तो सबसे पहले आई ध्वनि, फिर आ गया शब्द, फिर पद, और पद से बनता है वाक्य, और वाक्य से दोस्तों अपनी भाषा का निर्माण हो जाता है। तो भाषा निर्माण की इकाइयों का जो सही क्रम है वो डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है, सही। नीतू अहरवाल और मनीषा जी, प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की ध्वनि मानी जाती है, यानी कि 38 का हमें चयन करना है, प्रयत्न के आधार पर बताना है। ला जो दिया है ये किस प्रकार की ध्वनि है, पार्श्विक है, है ना, पार्श्विक है, या फिर उत्क्षिप्त है, या प्रकंपित है, या फिर संघर्षहीन है, ये किस प्रकार की ध्वनि मानी जाती है? असरत्ती जी, धर्मवीर जी, प्रश्न क्रमांक 38 में, और आपने चयन किया है कि सर ये जो प्रयत्न के आधार पर ला है ये ध्वनि मानी जाती है कौन सी? और बहुत बढ़िया प्रदीप शर्मा जी, उत्तर हो जाएगा आपका कौन सा? ए नंबर, ए यानी कि पार्श्विक मानी जाती है, और ये आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है, है ना। तो सही, बिल्कुल सही है हेमंत जी, ए नंबर जिन्होंने बताया उनका आंसर बिल्कुल सही है, पार्श्विक आपका सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमने कल भी ये क्वेश्चन पूछा था, और कल क्वेश्चन जो पूछा था कि कौन सी बोली पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत आती है, तो पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत आती है तो कौन सी आती है? कुमाऊनी आती है दोस्तों, है ना। कहीं कहीं पर देखो कौन कौन सी देती है, नेपाली इसमें दी, दी रहती है, ठीक है, कुमाऊनी भी दी रहती है, ठीक है, और एक और होती है गढ़वाली, ठीक है, गढ़वाली ये भी है, ठीक है। तो याद रख लेना, ये वैसे जो नेपाली है अधिकांश विद्वान इसको नेपाली को नहीं मानते। हिंदी की जो बोलियां मानी गई हैं वो सत्रह मानी गई हैं, जिसमें नेपाली को नहीं माना गया है। तो अब आपको क्या करना है, इसको जो पहाड़ी हिंदी है बोले पहाड़ी घरवाली कमाउनी है, कैसे याद रखोगे? इसका एक कोड मैंने बनाया था कि पहाड़ी घरवाली कमाउनी है, तो घरवाली से गढ़वाली हो जाएगा और कमाउनी से कुमाऊनी हो जाएगा, पहाड़ी से पहाड़ी हिंदी की ये बोलियां हो जाएंगी, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे। वीडियो को सभी को लाइक करना है दोस्तों। और आज हमने वर्णमाला के जितने भी प्रश्न बन सकते थे उन प्रश्नों पर चर्चा की, ठीक है। कल हमने पढ़ा था दोस्तों भाषा से संबंधित, भाषा को हमने पढ़ा था। आज हमने वर्णमाला पढ़ लिए, यानी कि अपने दो टॉपिक HINDI_VYAKARAN के कंप्लीट हो चुके हैं। दो दो टॉपिक का अपन ने क्या कर लिया है, क्या कर लिया, अध्ययन कर लिया है। मिस ललिता जी के बिल्कुल पूरे सही आए हैं, बिल्कुल सही है। तनुजा जी, अदिता, आंसू गोंडविल जी, ठीक है, ये चीज आपको याद बोल याद करना है, ठीक है। और बहुत बढ़िया आप लोगों ने माधो सिंह जी एकदम सही उत्तर बताए हैं। अब दोस्तों आप क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने नहीं किया है, और बेल आइकन को जरूर दबाना, ठीक है। मंजुला दारसू जी, प्रदीप गोयल जी, भूपेंद्र जी, रितु जी, रुचि श्रीवास्तव, फतेह सिंह जी, प्रशांत शुक्ला जी, है ना, और मिस ललिता दारसू, आरती जी और उमंग, रश्मि जी, नरेंद्र जी, बबीता, रुचि जी, हनीफा जी, आरती चौधरी, उमंग कुमार, है ना, फतेह सिंह जी, रुचि जी, प्रशांत जी और हेमंत जी, तनुजा, रुचि जी, ठीक है। सभी को धन्यवाद दोस्तों। टॉपिक के अनुसार कल का टॉपिक, अब मैं टॉपिक बताऊंगा आपको, कल मुझे नोट्स भी बनाना पड़ेगा, है ना, जो मुझे सरल सा लगता है थोड़ा सा वो टॉपिक बना लूंगा, है ना, सरल सरल आप लोगों को पढ़ा दूंगा, है ना। सरल सरल पढ़ना है कि कठिन पढ़ना है, जल्दी से बताओ। सरल पढ़ना है कि कठिन पढ़ना है? मनीष शर्मा जी, है ना। कमजोर हिंदी में प्रैक्टिस करते जाओ, प्रैक्टिस आप करो। रोज तीन बज के बीस मिनट पर टिप टॉप पर हिंदी की क्लास हो रही है, ठीक है। आठ बजे टॉपिक वाइज आपकी Self Study Classes पे क्लास हो रही है। तो हिंदी की टोटल दो ट्रैक, दो क्लासें मैं करवा रहा हूं रोज, ठीक है। तो ये आज का सात बजे वाला वीडियो किसने देखा था टिप टॉप वालों ने, MP GK का, के के द्विवेदी जी, हाँ बिल्कुल, प्रशांत शुक्ला जी, सोधम नितेश जी। हिंदी में जितने भी टॉपिक आएंगे सारे टॉपिक अपन करवाएंगे, ठीक है। सारे टॉपिक हिंदी में जितने टॉपिक आ रहे हैं, जो एमपी टेट के लिए भी सही होगा, ठीक है, और आपका जेल प्रहरी के लिए भी सही होगा, ठीक है, और एमपीएसआई पुलिस और भी आपकी नेट पीजीटी कोई भी एग्जाम हो, ये सबके लिए सही होगा। अपन HINDI_VYAKARAN टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं, ठीक है। ऋतुराज, दीपक जी और राजेंद्र और ममता एमसी जी, ठीक है। तो सभी को धन्यवाद दोस्तों, सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करें, ठीक है। और आप जो मेरे मीत ना होते, होठों पे मेरे गीत ना होते। तो आप लोग लाइक करेंगे तो हम क्या करेंगे, आपको बहुत सारी चीजें लाएंगे और बहुत सारी चीजें आपको देंगे, है ना, जो आपको प्रैक्टिस के माध्यम से मिलेगी, जो आपको बहुत सारी चीजें वीडियो देखने के माध्यम से मिलेंगी। तो अपन पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। नेक्स्ट वीडियो हिंदी का होगा, हिंदी साहित्य का, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें। मंजुला, प्रदीप गोयल, किरण जी, राजेंद्र कुमार जी, सभी को धन्यवाद। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करते रहें, ठीक है। और आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। आरती चौधरी, है ना, रुचि, दीपक।